हेलो सबका स्वागत है Apna govt job channel पे। सो IBPS SO का जो फॉर्म है ऑलरेडी आउट हो चुका है और I hope आपने फॉर्म फिल किया होगा, ठीक है। जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया है कमेंट सेक्शन में जो रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए फॉर्म के रिलेटेड वो सब आपको मिल जाएंगे और उधर पिन कर दिया है मैंने। फॉर्म का लास्ट डेट है ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर, ठीक है। तो इस वीडियो में हम जो आपका प्री एग्जाम है IBPS SO का, उसके बारे में पूरा कंप्लीट डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। और आप जो सामने देख रहे हो कि कैसे हम एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं विथ सेल्फ स्टडी, मतलब कोच कोचिंग की ज़रूरत नहीं है, कोर्स भी नहीं, कुछ नहीं, सेल्फ स्टडी से हम कैसे एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, राइट। क्या क्या हम यूज़ करने वाले हैं वो हम डिस्कस करेंगे बाद में, सिलेबस, एग्जाम पैटर्न और previous year question memory based जो है, क्योंकि आपको पता है, जिनको नहीं पता कि IBPS कभी भी क्वेश्चन पेपर जो है रिलीज नहीं करता, ठीक है। तो जितना भी अपने पास डेटा है सब मेमोरी बेस्ड डेटा है, लेकिन इनफ है उसका, कोई प्रॉब्लम नहीं उसका। तो इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं IBPS SO का प्रिपरेशन strategy वीडियो, और ये है IT officer के लिए, एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर के लिए और मार्केटिंग ऑफिसर के लिए, ठीक है। तीनों पोस्ट के लिए ये वीडियो आप देख सकते हो। तो बिफोर स्टार्टिंग our video सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो है प्रिपरेशन फ्लो, ठीक है, जो कि आपका फर्स्ट पॉइंट है। तो प्रिपरेशन फ्लो का मीनिंग क्या है कि कैसे आप पढ़ाई कर सकते हो, राइट। तो आज जो है, आज तारीख अपना सेवेंथ ऑफ नवंबर है। I hope Diwali आपका सबका अच्छा गया होगा और सेलिब्रेट किया होगा प्रॉपर आपने। तो अभी सेलिब्रेशन को छोड़ के अभी स्टार्ट करने का अपना टाइम फिर से आ गया है पढ़ाई, राइट। तो सेवन नवंबर आज है, कल से आप चालू करोगे, सपोज एट से आप चालू करोगे, ठीक है। तो कल से आपका जो प्री एग्जाम है, जो आपका ऑलरेडी शेड्यूल्ड है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को, ठीक है, और ये कंफर्म है, मतलब 99.9% कंफर्म ही रहता है, अनलेस कोई मतलब बड़ा चीज़ ना हो, ठीक है। तो लगभग ये जो गैप है आपके पास 47 डेज आपके पास है, ठीक है, 47 48 डेज आपके पास है ये आज से, मतलब कल से प्री तक, और बाद में फिर प्री से मेंस तक थर्टी जैन, ठीक है। ये आपका कंप्लीट प्रोसेस रहने वाला है IBPS का। बाद में फिर आपका रिजल्ट, बाद में इंटरव्यू होगा और फिर आपका रिजल्ट होने वाला है। तो प्री और मेंस के बीच में जो गैप है आपका अप्रॉक्सीमेटली 33 डेज का है, ठीक है, 20 तो गया आपका, तो 33 डेज का आपका गैप हो गया प्री और मेंस के बीच में, ठीक है। अभी ये अपने को अच्छे से आपको लिख लेना है। I hope कि आपके नोट्स भी आप बना रहे होंगे साइड बाय साइड, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी आप प्रिपरेशन जो है आपका कैसे स्टार्ट कर सकते हो, तो प्री के लिए आपको ऑलरेडी पता है आपका क्या है, एक तो Quant है, रीजनिंग और इंग्लिश है, और मेंस के लिए जो है आपका टेक्निकल बैकग्राउंड, जो भी आपका बैकग्राउंड है उसके सब्जेक्ट आपके रहने वाले हैं, ओके। तो फर्स्ट वे जो है वो आप एक तो कर सकते हो कि Quant के साथ साथ, ठीक है, Quant आप चालू करोगे ऑब्वियसली इधर से कल से ही, Quant के साथ साथ आप इंग्लिश कर सकते हो, ठीक है। बाद में फिर इंग्लिश का थोड़ा पार्ट, मतलब मैक्सिमम टाइम आपका दिन का Quant को गया, ओके, फिर आप इंग्लिश कर सकते हो। बाद में फिर जैसे आपका Quant कंप्लीट होता है फिर आप रीजनिंग स्टार्ट कर सकते हो, इंग्लिश बाकी है तो इंग्लिश करो, इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट वे है आपके पास कि सिर्फ प्री पे फोकस करो, और बाद में फिर थर्टी डेज़ में मेंस पे करो, ठीक है, जो कि मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा। सेकेंड जो वे है आपके पास कि Quant चालू करो, प्लस आपका इंग्लिश हो, ठीक है, प्लस आपका मेंस का जो है प्रिपरेशन कल से ही चालू आपको करना है। तो ये जो है सबसे बेस्ट वे है और यही अपने को करना है क्योंकि अपने को सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो मेंस के लिए ये थर्टी डेज नहीं है अपने पास, मेंस के लिए टोटल आपके पास कितने हो जाएंगे दिन, एट्टी डेज है, ठीक है। तो सबसे रिकमेंड मैं वही आपको करूंगा कि Quant, इंग्लिश और मेंस का जो है आप चालू करोगे कल से, यही अपना रहेगा। जैसे आपका Quant फिनिश होता है फिर रीजनिंग आप चालू करोगे, इसके साथ साथ इंग्लिश और मेंस का चालू रहेगा, ठीक है। बाद में फिर जैसे आपका प्री नज़दीक आता है, मतलब ये ट्वेंटी दिसंबर को है, तो जैसे आपका लगभग टेंथ ऑफ दिसंबर क्रॉस हो जाता है, ठीक है, तो टेन दिसंबर को आप मेंस का जो पढ़ाई है वो स्टॉप कर दो, पूरा फोकस इधर डाल दो प्री पे, ठीक है। और फिर डेफिनेटली टेन टू ट्वेंटी सिक्स मतलब पंद्रह दिन आप कर सकते हो सिर्फ अपना नॉन टेक्निकल, और बाद में फिर थर्टी डेज में जो भी मेंस के आपके टॉपिक बाकी रहेंगे या बाकी नहीं रहे तो डेफिनेटली रिवीजन आपका कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपका प्रिपरेशन फ्लो होने वाला है, यही आपको करना है। अच्छा बेस्ट वे यही है कि Quant के साथ साथ इंग्लिश मेंस ऐसा, ठीक है। तो तीनों प्रॉपरली टाइम डिवाइड करो, सबसे ज़्यादा टाइम Quant को दो क्योंकि आपका टारगेट है Quant को ख़त्म करना जल्दी से जल्दी जितना हो सके, बाद में फिर रीजनिंग भी आपको ख़त्म करना है। इंग्लिश को ज़्यादा आपका टाइम रिक्वायर्ड नहीं रहेगा, ठीक है। डेली दो घंटा भी इंग्लिश के लिए इनफ है और मेंस के लिए आपके ऊपर डिपेंड है कितना टाइम आपको लगता है, आपके टेक्निकल कैसा है नॉलेज, ठीक है, ऑलरेडी आपने पढ़ाई किया है कि नहीं, और फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो ज़्यादा टाइम लगेगा। तो अगर दिन के सिक्स आवर्स भी आपने इधर फोर आवर्स दे दिए Quant को, ठीक है, इंग्लिश को टू आवर्स दे दिए, और मेंस के लिए बाकी जितना भी बच रहा है आपका टाइम, ठीक है, वो आप दे सकते हो, मिनिमम इतना आप कर सकते हो, मैक्सिमम तो आपके ऊपर डिपेंड है कितना भी करो। तो ये एक बेस्ट वे रहेगा, ठीक है। तो आई होप जो प्रिपरेशन फ्लो है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो आपको पता चला होगा अभी कि कैसे करना है। सेकेंड पॉइंट अपना है कि Resources हम क्या-क्या यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे मेन जो रिसोर्स है वो है बुक्स, ठीक है, चाहे वो पीडीएफ फॉर्म में हो, हार्ड कॉपी हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, आपको बताऊंगा मैं, वो आपको मैनेज करना है खुद से बुक्स, ठीक है। सेकंड जो सेकंड हम यूज़ करेंगे वो है यूट्यूब, ठीक है। आज की जो रियलिटी है कि सभी जो कंटेंट है ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल है, सभी जो कंसेप्ट है जो भी आपको रिक्वायर्ड है प्री के लिए, ठीक है, मेंस का मुझे लगता नहीं होगा, लेकिन प्री के लिए एटलीस्ट सब चीज़ें अवेलेबल है, मेंस का भी होगा ही डेफिनेटली। तो यूट्यूब का भी हम यूज़ करेंगे, लेकिन इधर ज़्यादा अपने को टाइम नहीं देना है, ठीक है। अगर बुक से आपका कंसेप्ट क्लियर हो रहा है तो फिर प्रैक्टिस पे आप आ सकते हो, लेकिन अगर नहीं हो रहा है तो ही तभी आप यूज़ करोगे यूट्यूब, ठीक है। ऑलरेडी सब आपका कंटेंट यूट्यूब पे अवेलेबल है, तो जस्ट आपको प्रॉपर सर्च करना है, फिर फिल्टर में जाके प्लेलिस्ट सेक्शन जो रहता है, प्लेलिस्ट बटन, उस पर क्लिक करो तो पूरा आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट मिल जाएगा, ठीक है। दो तीन प्लेलिस्ट आप देख लो, जिसका भी आपको पसंद आ रहा है, जिसका भी आपको कनेक्ट हो रहा है, ठीक है, उसका जस्ट फॉलो कर सकते हो आप उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए।
तो इस तरीके से आप यूट्यूब का हम यूज़ करेंगे, बुक्स जो है और प्रैक्टिस हम जो है वो आपका मॉक टेस्ट भी है वो हम यूज़ करेंगे, ठीक है। इतने रिसोर्स हम यूज़ करने वाले हैं तो आराम से आपका हो सकता है, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा इसमें। जस्ट मेन क्या है कि आपको कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट रहना है जितने भी अपने दिन हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा हार्डवर्क आपको करना है क्योंकि IBPS का इतना भी आसान नहीं होने वाला एग्जाम क्रैक करना है तो, राइट। तो इसलिए हार्डवर्क के लिए आपको मतलब मेंटली भी रेडी रहना है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट है कि कैसे हम IBPS को बीट कर सकते हैं, कैसे आप क्वालिफाई हो सकते हैं प्रीम एग्जाम, जो कि चैलेंज रहेगा क्योंकि मेंस के लिए कुछ भी नहीं है, मेंस आपका ईजी रहेगा बहुत, ठीक है। जस्ट आपका जो प्री है वही अपने को चैलेंजिंग है। तो ये कैसे हम क्वालिफाई कर सकते हैं, तो हमें एक एक सेक्शन जो आपका है, ठीक है, उसको हमें स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। ये एक ही वे है IBPS को क्रैक करने का, ठीक है। चाहे आपका Quant हो तो Quant में जितने भी आपके टॉपिक्स है, हर एक टॉपिक को आपको स्ट्रॉन्ग करना है। इसमें क्या क्या टॉपिक सिलेक्ट करना है एग्जाम में, स्टार्टिंग में, बाद में, सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, लेकिन एक एक जो सेक्शन है उसको आपको स्ट्रॉन्ग करना ही होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप आराम से IBPS को बीट कर सकते हैं। और एक आपको चीज़ बिल्कुल नहीं भूलनी है कि जो प्री है आपका जस्ट क्वालिफाइंग है, ठीक है। तो ज़्यादा अपने को टेंशन की बात नहीं इधर, जस्ट कुछ भी करके क्वालिफाई करना है। और फिर अपना मेंस और इंटरव्यू है जिसका कंबाइंड स्कोर आपका फाइनल मेरिट आ जाएगा, इसका फाइनल मेरिट ही इसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है और आपको बैंड जो आपका अलोकेशन दिया है आपने उस हिसाब से आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो प्री को जस्ट क्वालिफाई करना है, इससे ज़्यादा लोड लेना नहीं है, कुछ मेरिट में आने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एकदम अच्छी तरीके से इसका प्रिपरेशन हम करेंगे ताकि अच्छे मार्क्स से हम इसको क्वालिफाई कर पाएँ, ठीक है। हाँ, ट्राई करेंगे कि हम टॉप में ही इसको क्वालिफाई कर पाएँ, ऐसा ही अपना टारगेट रहेगा, ठीक है। ओके, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो आपका सब्जेक्ट है एप्टीट्यूड और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और Quant, ठीक है, उससे हम चालू करेंगे। अभी ये जो भी आपके सामने टेबल दिख रहा है आपको, ये एक तो प्रीवियस ईयर का जो पैटर्न रहा है, ठीक है, और नेक्स्ट मतलब ये ईयर का पैटर्न क्या हो सकता है, इन दोनों के बेसिस पे एक टेबल मैंने आपको आपके लिए बनाया है। तो देखते हैं अभी इसको कैसे हम कर सकते हैं। तो ये आपको चैप्टर्स करने हैं, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, सीरीज है, इसमें आपको दो सीरीज के टाइप मिलेंगे, एक तो मिसिंग नंबर मिलेगा, एक रॉन्ग नंबर सीरीज मिलेगा, ये आपको करना है। डेटा इंटरप्रिटेशन करना है जिसमें line graph, bar graph, table और पाई चार्ट, ठीक है, ये आपको करने हैं। बाद में कैसलेट है, मिससेलिनियस वर्ड प्रॉब्लम्स है जिसको मैं अगर दूसरे लैंग्वेज बोलूँ तो एरिथमेटिक भी है, ठीक है। और लास्ट है सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन और डेटा सफिशिएंसी भी है। तो इतना ही आपका सिलेबस है इसका Quant का IBPS के लिए, ठीक है। टोटल अपने पास टाइम है 40 मिनट्स, ओके, जो कि सेक्शनल टाइम है, मतलब 40 मिनट्स आप सिर्फ Quant करोगे, दूसरा सेक्शन आप टच नहीं कर सकते। जब तक Quant का ये 40 मिनट्स खत्म नहीं होता तब तक दूसरे सेक्शन में मतलब रीजनिंग और इंग्लिश में आप जा नहीं सकते, ठीक है। तो 40 मिनट्स आपको Quant करना है। अभी जो इंपॉर्टेंट है कि 50 क्वेश्चंस Quant के रहेंगे, 50 क्वेश्चंस 40 मिनट्स में, तो डेफिनेटली आपको इधर दिख रहा होगा कि आपको क्या जरूरी है, स्पीड जरूरी है, राइट। और स्पीड के लिए एक तो फर्स्ट स्पीड कैसे आता है आपका, एक तो पहले कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कैसे यूज करना है, ओके, पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन को कैसे टैकल करना है, और फिर उसके बेसिस पे क्या अप्रोच आप यूज करोगे एंड डेफिनेटली फिर आप उसको सॉल्व करोगे, ठीक है। तो कंसेप्ट प्लस प्रैक्टिस, ये दोनों चीज़ अपने को लगेगा हर एक चैप्टर का, राइट, हर एक चैप्टर के हर एक टाइप के क्वेश्चन को। ओके, तो अभी सेकंड आपको जो कॉलम है वो दिख रहा होगा कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस। तो क्या क्या क्वेश्चंस जो है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या क्या एक्सपेक्टेड है इस ईयर, मतलब 2021 में, ठीक है। तो जो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस है उसमें से 5 क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। नंबर सीरीज के 5 क्वेश्चंस, डी आई के 10 क्वेश्चंस, कैसलेट के 10 क्वेश्चंस, मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स के 15 क्वेश्चंस, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन के 5 क्वेश्चंस, और ऑप्शनल रहेगा डेटा एफिशिएंसी, डाटा सफिशिएंसी जो जिसके आपके रहेंगे 5 क्वेश्चंस, ठीक है। मतलब इधर कुछ तो थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है और डेटा सफिशिएंसी वो डाल सकते हैं, इसका मीनिंग ये है। ऑब्वियसली ये, ये मैंने बोल दिया तो ये फिक्स तो नहीं रहेगा, राइट, एक अपने को अंदाज मिल रहा है इससे कि क्या हो सकता है। ओके, अभी ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है, अगर इसको आप प्रॉपर डिकोड कर पाओ तो मतलब आप पूरा पैटर्न IBPS का समझ जाओगे और फिर आपको समझ आएगा कि कैसे मैं एक एग्जाम को क्रैक कर सकता हूँ, ठीक है। तो सामने अभी आपको दिख रहा होगा एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट, ये जो चीज़ है वो IBPS की मुझे पसंद है क्योंकि ये जो है कभी चेंज नहीं होगा, ठीक है, कभी चेंज नहीं होने वाला है। जैसे कि आपको दिख रहा है एग्जाम्पल क्वाड्रेटिक इक्वेशन के 5 क्वेश्चन आने वाले हैं, तो एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट आपका क्या है कि 5 क्वेश्चन आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है, कुछ भी प्रॉब्लम आपका होने, होने नहीं वाला है। अभी ये अपना कंसेप्चुअल लेवल पे हम बात कर रहे हैं, तो डेफिनेटली क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो मैं आपको बुक्स में रिकमेंड करूंगा, आपके टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन होंगे, उसका ही आपको रिपीटेडली प्रैक्टिस करना है, मल्टीपल टाइम्स प्रैक्टिस करना है, ठीक है। पागल जैसा प्रैक्टिस करते रहना है, जो भी कंसेप्ट उसमें है वो करते रहना है, करते रहना है, पढ़ते रहना है, ओके। आराम से इधर पॉसिबल है कि 5 क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाओ, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड जो सीरीज है, ठीक है, अभी इसमें भी एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट मैंने 5 बोला है, तो कभी-कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, डेफिनेटली आपके पास 40 डेज है तो अच्छा प्रैक्टिस करोगे, नंबर सीरीज के एक गुड अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे जो भी बुक्स और टेस्ट सीरीज में अपने अवेलेबल है, तो एक प्रॉपर आपको लॉजिक का आइडिया आ जाएगा, ठीक है, और लॉजिक आप क्विकली डिकोड कर पाओगे, क्योंकि इसमें दो टाइप मैंने आपको बोले, एक तो मिसिंग नंबर होगा, ठीक है, कुछ भी आपको मिस हो सकता है, और एक सब नंबर आपको दिए जाएंगे या अल्फाबेट दिए जाएंगे और उसमें क्या हो सकता है रॉन्ग अल्फाबेट या रॉन्ग नंबर कौन सा है लॉजिक के हिसाब से, ठीक है। और लॉजिक का मतलब डेफिनेटली आप अच्छा प्रैक्टिस करोगे तो आपको आएगा ही, ओके। हार्डली अगर ऐसा वो आपको नहीं आ रहा है तो इधर 4 भी आप कर सकते हो, लेकिन 5 क्वेश्चन एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट आपका होता है सीरीज का, आराम से आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बाद में है डेटा इंटरप्रिटेशन, तो ये है चैलेंजिंग पार्ट IBPS का, ठीक है। तो आपको इसमें अभी 4 में से कुछ भी वो दे सकता है, एक तो 3 DI दे सकता है, ठीक है। 3 DI का मतलब क्या है, एक एक DI में सपोज एक में उसने दिए 3 क्वेश्चंस, दूसरे में दिए उसने 3 क्वेश्चन, तीसरे में दिए उसने 4 क्वेश्चन, इस तरीके से आ सकता है। दो ही DI दे सकता है, दो ही ग्राफ दे सकता है, सपोज एक लाइन ग्राफ दे दिया और एक पाई चार्ट दे दिया, और दो दो पे उसने पाँच पाँच क्वेश्चन पूछे, ठीक है, क्योंकि अपना नंबर ऑफ क्वेश्चन का जो है एक्सपेक्टेड है वो देंगे, वो है 10 है, राइट। इस तरीके से आ सकता है। तो ये आपको अच्छे से करना है, DI भी बहुत इंपॉर्टेंट है कंसेप्चुअली। बाद में है कैसलेट, ठीक है। अभी कैसलेट पे जाने से पहले आपको क्या करना है, और DI से भी पहले आपको इधर आना है, मतलब स्टार्ट आप करोगे मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम, तो फर्स्ट चैप्टर, सेकंड चैप्टर और थर्ड आपका ये रहना चाहिए, ठीक है। बाद में फिर DI पे जाओ और बाद में फिर कैसलेट पे जाओ।
तो मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम और अरिथमेटिक में जो भी चैप्टर्स मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, ठीक है, वो अभी दिखा देता हूँ। तो ये आपके अरिथमेटिक के जो चैप्टर्स है वो आपके सामने है, ठीक है। परसेंटेज, रेशियो और एवरेज एक ही इसमें लाइन को रखा है मैंने। एजीएस के बाद में टाइम एंड वर्क है, पार्टनरशिप है, टाइम डिस्टेंस बोथ स्ट्रीम है, ओके, मिक्सचर एलिगेशन है, profit loss discount, S I C I है, मेंसुरेशन दोनों करना है, टू डी थ्री डी भी करना है, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी। तो ये आपके चैप्टर जो है वो पूरा आपका मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम और उसको हम बोलो अरिथमेटिक, वो आपको उसमें आपको करने हैं, ठीक है। तो अभी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थर्ड पॉइंट मैंने क्यों बोला आपको, क्योंकि डीआई में मैक्सिमम आपको क्वेश्चन आएंगे परसेंटेज, एवरेज, रेशो, ठीक है। ये तीनों का बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है डेटा इंटरप्रिटेशन में। तो इसलिए जो बेस है अपना Quant का, अरिथमेटिक का, परसेंटेज, रेशो, वो आपको कंपलसरी करना ही है और एवरेज बाद में आएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं बोला कि आपको डीडीआई से पहले मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम आपको स्टार्ट करना है, अरिथमेटिक आपको स्टार्ट करना है। बाद में इसका यूज जो है आपको कैसलेट में होने वाला है और बाद में डेटा सफिशिएंसी में भी बहुत ज़्यादा इसका यूज होने वाला है। मतलब यही आप अरिथमेटिक के जो भी चैप्टर है वो करोगे तो आपका कैसलेट अच्छा हो जाएगा, डीआई अच्छा हो जाएगा और डेटा सफिशिएंसी भी अच्छा हो जाएगा। मतलब तीन जो चैप्टर्स मेन है वो आराम से आपके हो जाएंगे, ठीक है, अरिथमेटिक से। तो ये आपको ध्यान रखना है। जैसे आप पैटर्न देखोगे क्वेश्चंस का तो आपको पता चलेगा बाद में। अभी जिनको पता नहीं है कि कैसे रहता है डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस, कैसे कैसे कैसलेट के क्वेश्चंस रहते हैं, डीआई कैसे रहता है, ठीक है, तो बाद में आपको पता चल जाएगा जैसे आप देखोगे, और वो आप फ्री टेस्ट जो है अपना वो उसमें दे सकते हो। मैं आपको दिखाऊंगा अभी कैसे दिखता है वो। तो इसलिए थर्ड जो चॉइस है वो अरिथमेटिक है, बाद में फिर डीआई है, कैसलेट है, ठीक है, और डेटा सफिशिएंसी, और लास्ट में सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन, ये आप स्टार्टिंग में भी कर सकते हो या बाद में भी कर सकते हो, ठीक है। तो इधर जो है अभी अरिथमेटिक में आराम से अगर उस, उन्होंने 15 क्वेश्चन आपको पूछे, ठीक है, तो 12 टू 14 क्वेश्चन अपना टारगेट होगा, ठीक है। और ये जो एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट है ये मैं आप, आपको बोल रहा हूँ कि एटलीस्ट आपका 90% एक्यूरेसी इसमें मुझे चाहिए, उस बेसिस पे बोल रहा हूँ मैं। जस्ट मतलब कुछ भी गेस करके अटेम्प्ट करना है वो अटेम्प्ट नहीं है, ये 90% वाला अटेम्प्ट है, 90% एक्यूरेसी का अटेम्प्ट है, ठीक है। 100% डेफिनेटली कभी नहीं हो सकता क्योंकि हम ह्यूमन बीइंग है, मिस्टेक होती है, ठीक है, इस ओके, प्रॉब्लम नहीं है उसका, लेकिन 90% एक्यूरेसी तो डेफिनेटली आप मेंटेन कर सकते हैं, 90 टू 95% आराम से आप कर सकते हैं, ठीक है, उसमें बड़ी बात नहीं है कुछ, अगर आपका प्रैक्टिस बहुत ज़बरदस्त है तो। तो 12 टू 14 क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो, इसलिए ये स्कोरिंग है, ठीक है। मतलब अरिथमेटिक का आपको जो इंपॉर्टेंस है, एक तो क्या है ये स्कोर है, इस इधर आपको क्वेश्चन भी अच्छे रहेंगे, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं अरिथमेटिक के ही रहेंगे पेपर में, आउट ऑफ 50 क्वेश्चन, टोटल 50 क्वेश्चन पूछने वाले हैं वो, ठीक है। सबसे ज़्यादा अरिथमेटिक के रहेंगे, जिसका सबसे ज़्यादा अटेम्प्ट आप कर पाओगे आराम से। और अरिथमेटिक आपका अगर बहुत ज़बरदस्त है तो डीआई भी आप कर सकते हो, और डेटा सफिशिएंसी और कैसलेट भी आपका आराम से कर सकते हो आप, ठीक है। तो इसलिए अरिथमेटिक बहुत इंपॉर्टेंट है। बाद में डीआई के लिए भी आप देख सकते हो कि टोटल अगर 10 क्वेश्चन है तो 6 टू 8 ये मैंने इधर सिक्स टू एट क्यों बोला है, ठीक है, आउट ऑफ टेन क्यों नहीं बोला है ये बाद में आपको बताऊंगा। कैसलेट थोड़ा आपको चैलेंजिंग रहेगा, इसलिए at least four to six questions आराम से आप कर सकते हो, बाकी के आपके कंसेप्ट पे डिपेंड है, आपकी स्पीड पे डिपेंड है, ठीक है। ये, इसका ये मीनिंग नहीं है कि आप सिर्फ एट ही कर सको, ये एक मिनिमम लिमिट आपको रेंज दे रहा हूँ मैं। ऑब्वियसली आपका अगर कंसेप्ट और स्पीड अच्छा है तो आप टेन के टेन भी आराम से कर सकते हो, पब्लिक ऐसा भी है, इसमें बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन अपने को सिर्फ प्री जो क्वालिफाई करना है, इसलिए मिनिमम आपको क्राइटेरिया बता रहा हूँ मैं, ठीक है। ज़्यादा लोड भी नहीं लेना है अपने को और प्री भी अच्छे से क्वालिफाई करना है, ये दोनों अपने पर्पज़ है, ओके। बाद में सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन के अगर पांच क्वेश्चन वो पूछते हैं तो पांच में से आप पांच आराम से कर पाओगे, जस्ट इधर आपका स्पीड ही डिपेंड रहता है, बाकी इसमें कुछ नहीं ज़्यादा, ठीक है। डेटा सफिशिएंसी के भी अगर पांच क्वेश्चन आते हैं तो उसमें से तीन क्वेश्चन आप कर पाओगे, आराम से कर पाओगे, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं होने वाला, ठीक है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट है Quant आपका जो सेक्शन है वो चालू होने वाला है पेपर एग्जाम हॉल में, ओके। फोर्टी मिनट्स जो आपके चालू होने वाले हैं, तो आपको क्या करना है, तो जैसे आपके फर्स्ट क्वेश्चन से आप चालू करोगे फिफ्टियथ क्वेश्चन तक, ठीक है, तो उसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इक्वेशन के क्वेश्चन मिलेंगे, अटेम्प्ट करो, आते हैं तो सीरीज अटेम्प्ट करो, ठीक है। डीआई को देखना भी नहीं है, डायरेक्ट स्किप करना है। जैसे डीआई आपका सामने ग्राफ दिखता है, क्या करना है आपको, स्किप करना है, ठीक है। कैसलेट को भी स्किप करना है। अरिथमेटिक के हर एक क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। हर एक अरिथमेटिक के हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, जो मैं आपको बोल इस बेसिस पे बोल रहा हूँ। वैसे सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन के भी हर एक अटेम्प्ट करना है, अगर डेटा सफिशिएंसी इसमें है वो उसको भी अटेम्प्ट करना है, ठीक है। ये सब हो जाने के बाद फिर आप टच करोगे डेटा इंटरप्रिटेशन को, ठीक है, और फिर डीआई आप अच्छे से कंप्लीट करोगे और फिर आप आओगे कैसलेट पे। तो ये आपका जो है वो सीक्वेंस रहेगा एग्जाम हॉल में, जैसे आप पेपर अटेम्प्ट करने वाले हो Quant का, ठीक है। सेक्शन वाइज हम डिस्कस कर रहे हैं, तो Quant का ये strategy है कैसे आपको करना है, आराम से आपका टाइम भी मैनेज हो सकता है, ठीक है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट है टाइम का, तो वो आपको जो दिख रहा होगा फोर्थ कॉलम जो है टाइमिंग टारगेट, ठीक है। अभी इधर जो है एक तो अपना कंसेप्चुअल इधर हो गया, कंसेप्ट क्लियर है तो आप अटेम्प्ट कर पाओगे, लेकिन टाइमिंग के लिए आपका क्या चाहिए, स्पीड। मतलब स्पीड आपका कैसे बढ़ता है, डेफिनेटली प्रैक्टिस से बढ़ता है, ठीक है। क्योंकि जो स्पीड है आपका कैसे आता है, एक तो आपका जो अप्रोच है फास्ट क्लिक होना चाहिए, ओके। जैसे मैं क्वेश्चन देखूँ क्विकली वन सेकंड में मुझे अप्रोच आना चाहिए, अच्छा इसको ऐसे सॉल्व किया था मैंने प्रैक्टिस के दौरान, राइट, ऐसे आता है। तो प्रैक्टिस से ही आपका आएगा अप्रोच, एक तो फास्ट क्लिक होगा और अप्रोच फास्ट क्लिक हो गया तो बाद में फिर अपना बचता है कैलकुलेशन, जो कि आप माइंड के लेवल पे भी कर सकते हो और अगर पेपर पेन की रिक्वायर्ड है तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। ये अपना पूरा प्रैक्टिस में आता है, प्रैक्टिस में दो पार्ट रहते हैं। तो इधर आपको दिख रहा होगा मैंने ऑलरेडी टाइमिंग लिख लिया है, मतलब अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फाइव क्वेश्चन है तो एटलीस्ट थ्री मिनट्स में आप उसको कर पाओगे, ठीक है। जो एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट में बोला है फाइव, तो फाइव क्वेश्चंस को तीन मिनट में आप आराम से कर सकते हो और एक्सपेक्टेड भी है ये है, ठीक है। बाद में जो नंबर सीरीज है उसके भी अगर फाइव क्वेश्चन है तो थ्री मिनट्स में आपके हो जाने चाहिए, ठीक है। ये मैं आपका पढ़ाई होने के बाद डेफिनेटली आप एक लेवल पे पहुंचेंगे तब मैं बात कर रहा हूँ।
बाद में जैसे हमने बोला कि अरिथमेटिक है तो अरिथमेटिक के 12 टू 14 क्वेश्चंस के लिए मैंने 8 मिनट दिया है। ओके, अभी ऐसा भी नहीं है कि ये इधर जो मिनट रखा है वो ऐसे कैसे आपको याद रखने हैं, एक आपको आइडिया लग जाएगा कि किस टॉपिक को कितना टाइम देना है एग्जाम हॉल में। ओके, उसकी बात हो रही है। जैसे आपको पता चला कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन के मैं अगर थ्री मिनट्स में फाइव क्वेश्चन कर सकता हूँ, मतलब इसको ज़्यादा टाइम लगता नहीं, राइट। तो वो ही इसका मीनिंग है कि एट मिनट में मैं ट्वेल्व टू फोर्टीन क्वेश्चन आराम से कर सकता हूँ, अगर पॉसिबल है फिफ्टीन भी आप आराम से कर सकते हो, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन फ्रेम भी ऐसे रहते हैं कि आप कर पाओ, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट यही है कि अगर उन्होंने फिफ्टी क्वेश्चन दिए हैं फोर्टी मिनट्स में, तो डेफिनेटली फिफ्टी में से थर्टी फाइव क्वेश्चन तो आपके क्विकली फास्ट मतलब होने ही वाले हैं सॉल्व, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम आपका नहीं होने वाला है, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन, इसको मैं बोला आपको स्पीड है तो डेफिनेटली थ्री मिनट्स में आप कर पाओगे, ठीक है। कुछ कुछ तो मतलब सेकंड्स में हो जाते हैं क्वेश्चंस, वो भी क्वेश्चन इसमें रहेंगे, ऐसा नहीं कि बहुत बड़े बड़े देंगे। और डेफिनेटली अगर बड़े हैं तो आपको क्या करना है, स्किप करना है, उधर तो कुछ ऑप्शन है ही नहीं आपके पास, ठीक है। बहुत ही टफ अगर क्वेश्चन आया है सिंप्लीफिकेशन का तो उसको स्किप ही करना है, क्योंकि वो अपने को अटेम्प्ट करना भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि उस उधर टाइम भी ये अपना वेस्ट हो जाएगा, जो कि टाइमिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है IBPS के पेपर के लिए, ठीक है, वो अपना वेस्ट हो जाएगा। तो वो अपने को टाइम तो वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, एक एक सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट है IBPS के लिए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो आपके फोर्टी मिनट्स के उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन इस तरीके से कर सकते हो। अभी इधर मैंने बोला है कैसलेट को भी आप टेन मिनट्स में फोर टू सिक्स कैसलेट के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। डीआई का भी जितना भी टाइम बच रहा है अभी quadratic equation series, arithmetic simplification और डेटा सफिशिएंसी के बाद आप इस पे आओगे डीआई पे, तो डीआई को भी जितना भी टाइम बचा है आराम से क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, जितना भी, क्योंकि हम लास्ट में ही डीआई और कैसलेट को अटेम्प्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरीके से प्लान्ड ऑलरेडी होना चाहिए आपके माइंड में, तभी प्रॉपर इसका एग्जीक्यूशन होगा, ठीक है। इसलिए इतना डिटेल में मैं देख रहा हूँ, जो भी ऑलरेडी कनेक्टेड है मेरे से, और कोई भी एग्जाम के लिए इतना डिटेल में हम कभी डिस्कस नहीं करते, राइट, क्योंकि उसका रिक्वायरमेंट नहीं रहता। ये एग्जाम IBPS का है, एक अलग अप्रोच रहेगा, एक अलग तरीका रहेगा, इसलिए इसको बताना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो। मतलब अप्रोक्सीमेटली मिनिमम 50 में से 37 क्वेश्चन आराम से आप कर सकते हो पेपर में। जैसे मैं आपको बोला 35 क्वेश्चन जो है क्विकली आराम से हो सकते हैं, ठीक है। तो मिनिमम 35 पकड़ रहे हैं हम, मैक्सिमम 43 और 45 और 50, 50 भी पॉसिबल है, पब्लिक करते भी है, ऐसा बड़ी बात नहीं है, लेकिन अपने को क्वालिफाई करना है तो 37 40 तक आराम से आपका एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट होना चाहिए पेपर में, ठीक है। ये अपने को आइडिया मिल गया, तो आपको एक टारगेट मिल गया Quant का कि आपको जीरो से लेके किधर तक जाना है, ओके, आउट ऑफ 50 क्वेश्चंस। तो ये है Quant का अभी जो क्या क्या आपको यूज़ करना है इसके लिए, ओके। तो जब भी आपका प्रिपरेशन आप चालू करोगे, ठीक है, एक तो फर्स्ट बुक आपको चाहिए जो है आर एस अग्रवाल, ठीक है। सेकेंड बुक आपके पास अगर Arun Sharma Quant for CAT है तो भी चलेगा, और थर्ड जो है अरुण शर्मा डी आई। तो जो डी आई के क्वेश्चन है इसमें से ज़्यादातर वो मतलब सिमिलर टाइप आप बोल सकते हो, वो आ सकते हैं इसमें से, ठीक है। तो ये तीन बुक आपके पास होनी चाहिए। अगर तीन नहीं है तो एटलीस्ट आर एस अग्रवाल और Arun Sharma D I at least आपके पास होना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये बुक है, ये स्पेसिफिक डी आई को है और आर एस अग्रवाल में से बाकी चैप्टर आप कर सकते हो, ठीक है। और Quant फॉर कैट भी है, तो ये भी एक अच्छा बुक है IBPS के एग्जाम को टैकल करने के लिए, राइट। अभी सबसे इंपॉर्टेंट जो है नेक्स्ट, ये तो हो गया आपका बेसिक, मतलब आपका जो प्रिपरेशन आप चालू करोगे, ठीक है, एक एक चैप्टर को आप लर्न करोगे। जैसे मैं आपको बोला कि आपके पास अभी सिलेबस है, मैंने आपको बोला है यूट्यूब पे भी आप सर्च कर सकते हो वो पर्टिकुलर टॉपिक जो आपको नहीं आ रहा है, और फिर उधर से वीडियो देख के नोट्स बना के आप आराम से कंसेप्ट आप ले सकते हो, ठीक है। सेकंड जो है रिसोर्सेज आपको यूज़ करना है, जो अपना टेलीग्राम जो पीडीएफ है Quant का, ठीक है, वो आपको यूज़ करना है। खासकर इसमें जो है नंबर सीरीज के क्वेश्चंस, सेकंड जो है इसमें आपके अरिथमेटिक के क्वेश्चंस, इस पे मैक्सिमम फोकस रहेगा, ओके। और डेफिनेटली अगर डीआई है और पजल है तो वो भी आपको करना है। पजल के शायद में रीजनिंग के इसमें आते हैं, तो वो अब देख, वो हम शफल करते हैं, कभी Quant केस में आता है, कभी रीजनिंग में आता है, ठीक है। तो ये चार में मैक्सिमम फोकस आपका रहेगा टेलीग्राम पीडीएफ। तो जो भी टेलीग्राम पीडीएफ Telegram group में ऑलरेडी ज्वाइंड है, ठीक है, कंटिन्यूसली वो करते रहो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। जो नहीं है डिस्क्रिप्शन में आपको और कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करना है आपको, ठीक है। और आपका अभी क्या जो भी आज ज्वाइन करने वाले हैं ये वीडियो के बाद, अप्रैल मंथ से हमने चालू किया था, तो आपको क्या करना है, फाइल सेक्शन में जाना है टेलीग्राम में, ठीक है। और फाइल सेक्शन में आपको अप्रैल मंथ टू नवंबर पूरा आपको डेटा जो है उधर मिल जाएगा, पूरे फाइल्स पीडीएफ फॉर्म में आपको मिल जाएंगे। तो एक एक फाइल फटाफट लो, ओके, सॉल्व करो अगर आपका प्रिपरेशन है तो इस तरीके से कर सकते हो। एग्जाम डेटा ऑलरेडी आपको पता है क्या है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपको बुक भी नहीं यूज़ करना है, ठीक है, तो बैंकिंग जो पैक है अपना उसका कैसे आप यूज़ करने वाले हो, ओके। तो अभी जो है सबसे इंपॉर्टेंट आपका कंसेप्ट सब क्लियर हो गया है। अभी आपको चाहिए प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस आपको टाइमर के साथ ही करना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप आराम से घर पे बैठे हो और मतलब एग्जाम लेवल का प्रैक्टिस कर रहे हो, ऐसा बोल रहा हूँ मैं। जब आप सीख रहे हो, कंसेप्चुअली आप कर रहे हो, तो आराम से आप कर सकते हो सॉल्व, ठीक है। लेकिन टाइमर के साथ प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये जो अपना बैंकिंग पैकेज है Apna government job dot O R G website पे, जिसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, तो उसका प्रॉपर यूज़ आपको करना है, ठीक है। तो इधर आपको फर्स्ट जैसे आप लिंक पे लिंक के लिंक पे क्लिक करोगे आपको ये स्क्रीन ओपन होगा, ठीक है। उधर आपको फर्स्ट आपको दिख रहा है banking and insurance topic wise test, उधर आपको जाना है, ठीक है। जैसे आप उधर जाओगे, इधर आपको दिख रहा है एप्टीट्यूड सेक्शन, उस पर आपको क्लिक करना है। अभी इधर आपको दिख रहा है कि जो परसेंटेज है उसका टॉपिक टेस्ट है, ठीक है, जिसमें ट्वेल्व क्वेश्चन है। बाद में फिर ऐसे आपको profit loss, percentage, profit loss, ठीक है, ऐसे आपको टॉपिक वाइज जो टेस्ट है वो देखने हैं और इसको आपको अटेम्प्ट करना है, स्टार्ट करना है अटेम्प्ट करना, ठीक है। जैसे आपका अरिथमेटिक कंप्लीट हो जाएगा पूरा, जो मैंने टॉपिक आपको बोला है अरिथमेटिक में वही है, तो इधर आपको आना है, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। और इसमें जितने भी क्वेश्चन है At least two to three times practice करो। डेफिनेटली टाइमर के साथ आप एक बार ही कर पाओगे, लेकिन विदाउट टाइमर जितने भी आपके रॉन्ग आ रहे हैं या मिस्टेक हो रहे हैं वो आपको विदाउट टाइमर भी सॉल्व करना है। सबसे इंपॉर्टेंट जो कंसेप्ट के कंसेप्ट है, ठीक है, एक तो फर्स्ट आपको टाइमिंग के साथ आप करोगे, नॉर्मल आप टेस्ट दोगे टाइमिंग के साथ, बाद में फिर कंसेप्ट आप देखोगे एक एक क्वेश्चन में क्या क्या है, ठीक है। तो सभी वैरायटी के क्वेश्चन इसमें है, तो उसको आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेटेस्ट पैटर्न के अनुसार सब आपको है इधर, ठीक है। तो ऐसे आप देखो और ऐसे आपके सब टेस्ट है, तो ट्राई करो कि एटलीस्ट आप ये सभी टेस्ट प्रॉपरली दे पाओ, ठीक है। आराम से हो सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं इतना, क्योंकि ये आपका प्रैक्टिस का ही पार्ट है, ओके। अगर डीआई में भी आप देखो तो इधर लाइन ग्राफ दिया है आपको, जिसमें चार टेस्ट है, ठीक है। बाद में एक बार ग्राफ है उसमें है, बाद में पाई चार्ट है, टेबल है, तो प्रॉपरली सब इधर आपको मिल जाएगा। तो ये करना है, ये आपका फर्स्ट काम हो गया, ठीक है, ये आपका फर्स्ट काम हो गया। सेकेंड काम आपका है इधर आना है बाद में, जो कि है सेक्शनल टेस्ट, ठीक है। और फिर इधर आके आपको Quant के टोटल नाइन टेस्ट है, जो कि आपका फुल सिलेबस है, ओके। जितना भी सिलेबस मैंने बोला है आपको, तो उसमें सभी सिलेबस आपका इसमें आ जाएगा। तो फिर वो आपको स्टार्ट करना है, ये आपको स्टार्ट करना है एक एक टेस्ट में थर्टी फाइव क्वेश्चन है ऐसे आपके टोटल आप देख सकते हो कि टेन टेस्ट है टोटल Quant के, ठीक है। इस तरीके से आपको यूज करना है। फिर आपको क्या करना है, लास्ट में ये दोनों होने के बाद फिर नीचे आना है, नीचे आना है, और इधर आपको दिख रहा होगा IBPS SO prelim, उस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे उस पर क्लिक करोगे, इधर फ्री टेस्ट भी आपको दिया है ताकि आपको पता चले कि इन्वायरमेंट कैसा है, ठीक है। उधर भी फ्री टेस्ट है, इधर भी फ्री टेस्ट है, तो फर्स्ट आप यही दो आराम से, फिर आप पेड में जा सकते हो, ठीक है। तो इधर भी फ्री में आपको दो टेस्ट मैंने दिए हैं ऑलरेडी प्रीलिम्स के लिए, और फिर पेड में एक पूरा आपका पेपर है। ये आपको कब देना है, लास्ट में देना है, जब आपके सभी सेक्शंस क्लियर हो जाए, क्योंकि आपका ये क्या है, मॉक टेस्ट है, ठीक है। तो Quant में अभी तो आपको फिलहाल यूज़ नहीं करना है, ये आपको लास्ट में यूज़ करना है जब आप अच्छे से पूरा सिलेबस कंप्लीट कर पाओ, ठीक है। तो ये तो हो गया Quant section का, किस तरीके से आप पहले कंसेप्ट पढ़ोगे, अच्छे से एक एक टॉपिक को क्लियर करते जाओगे, और फिर टाइमर के साथ प्रैक्टिस करके फिर आपका रिवीजन और इम्प्रूवमेंट्स ये करोगे, ठीक है। तो यही सीक्वेंस को फॉलो करो अच्छे से, डेफिनेटली आप Quant section में अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है। टारगेट अपना देखो, Quant का कट ऑफ क्लियर करना ये टारगेट नहीं है, ठीक है। नंबर वन हम होने चाहिए Quant में, टारगेट ये है आउट ऑफ फिफ्टी कैसे हम 45 अबोव ला सके, टारगेट ये है, ओके। टारगेट ही ऐसा सेट होगा, अगर आपका टारगेट सेट है कि Quant का जो कट ऑफ है नौ मार्क्स दस मार्क वो रहता है, वो क्लियर है, तो डेफिनेटली इसका मीनिंग नहीं है कुछ, क्योंकि मेरिट के हिसाब से आपका मेंस में सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। सभी लोग तो जाएंगे नहीं प्री से, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि टारगेट अपना हाई है और अचीवेबल है, ठीक है। मतलब ट्राई करना है एटलीस्ट फोर्टी फाइव फोर्टी तक आप टच कर पाओ, ठीक है। आराम से हम जाएंगे मेंस में।